यूद्ध की सैजारी इस सर्कर्ट सकता है वगड़ जिस रख्यों ने हमारी जहां की पड़न सर्कर्टा आज़े उन्स रख्यों को हम खाप मिला देखे हार हार नहीं दूगी ये सर्कर्ट सकता है लेकिन जूप नहीं सकता जिन हाथों में कंगन पहने जाते हैं वो हाथ दलवार चलाना भी जानते हैं इन सभी बातों को सुनकर हमें याद आती है खूब लड़ी मर्दानी वो तो जहासी वाली रानी थी कुछ इसी अंदाज में नजर आई इंडियाज नेक्स सुपरस्टार की एक प्रतियोगी जिनके एक्ट ने हाज रोहीत और करन के रोंटे खरे कर दिये कहने को इंडियाज नेक्स सुपरस्टार के मंच पर वैलेंटाइन्स वीक मनाया जा रहा है लेकिन जहासी की रानी के इस दमदार एक्ट ने वैलेंटाइन डे को साइड में रख दिया क्योंकि देश भक्ती के आगे कोई भी डेट टिक कहां पाता है प्रतियोगियों के हर एक्ट को करन और रोहित बड़े ही गौड से देखते अब भी एक्ट देखने के बाद इनके कमेंट सुनने में हमें तो बड़े दिल्चस्पी होती है क्योंकि ये जो बोलते हैं वो जरूर करते हैं ये आपने ये चरा देखा रोमैंस और लव गरंजोहर जब सामने बैठने हो तो हम घरन जोहर के सामने रोमैंस और लव की बाते करें लेकिन सारी ऐसी फिल्में तो आपने बनाई हैं आपने बना बना के हमारा जो खर्चा करवाया है ना जो कार्ड खरीदवाया ना आपके कुछ-कुछ होता के वज़े से हमारा उस वक्रण जो घर पे नहीं होता वो बड़े पड़ते पर हो जाता है आपर पर मैं आज एबी बे न्यूज के तुरू मैं बोलना चाहूंगा के उस 90s के जितने नौजवान थे उनका खर्चा है नोने बहुत खराया हमारी जो अब बीवी बन चुकिए जब गर्फरिंट इनकी फिल्में देखके आती थी और बोलती थी कि तुम ऐसे क्यू रही बूलना तुम ने पर आपने उस चक्कार में कुन है पर लालपू लाना चाहे कपड़े लाना चे कपड़े पहन न चे कपड़े पहनना श्यारुख जैसे अब कूल वाला हम ढूंद के ठख गए व लौकेट हमें आज तक नहीं आज तक नहीं पूच्छा जा अच्छर नही करते थे तो मैंने कहा है यह तुम सारुखान की टिश्ट होगा ही इसे सर पूरा लिंकिंग रोड में मिलता है मैं आपका तबसे फैन रहा हूं में एक मोमेंट बताऊंगा मैंने ओविसलि उस वक्त मैंने आपके साथ काम नहीं किया था बट मैंने वह में देखा था के बोले चूडिया गाना के वक्त आप इतने वक्त आउट हो गए थे कि आप फेंट हो गए थे और फिर आपने लेटे-लेटे वह एक सीक्मेंस किया अब आप सोच रहे होंगे कि इस एपिसोड में कोई सेलेबिटी क्यों नहीं नजर आ रहा है हब जहां पर प्रतियोगियों की इतन पुम्बई से जोयता मित्रा सुवर्णा के साथ एबीपी निउस रिपोर्ट ये है एबीपी निउस आपको रखे आगे